तो इस वीडियो में हम बात करेंगे हेडक्वार्टर COAST GUARD Chennai से वैकेंसी जारी की गई है, जिसका जो नोटिफिकेशन है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में 5 अगस्त 2023 को जारी किया गया था। और इसका जो लास्ट डेट है फॉर्म को फिलअप करने के लिए आप इसमें 18 सितंबर 2023 तक आप इसका ऑफलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं कैसे आप इसका फॉर्म फिलअप करेंगे, फॉर्म फिलअप करने के बाद कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, कैसे आपको सेंड करना होगा, कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। तो फॉर्म को फिलअप करने के लिए सबसे पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म की आवश्यकता होगी। तो एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करने के लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से जा कर के आप बिल्कुल फ्री में एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के बाद कुछ ऐसा आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, जिसमें कि सबसे पहले आपको दिया कि इसमें application for the post of, यानी जिस भी पोस्ट के लिए आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं आपको इसमें पोस्ट का नेम देना होगा। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया है आपको अपना नेम देना होगा, जो कि यहाँ पे आप मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग अपना नेम इसमें फिलअप करेंगे। इसके बाद नंबर सेकंड में आपको फिर से यहाँ पे आपको पोस्ट का नेम देना होगा। इसके बाद नंबर थर्ड में यहाँ पे दिया गया आपको अपना एज इसमें देना होगा और साथ में अपना डेट ऑफ बर्थ भी आपको देना होगा। सबसे पहले अपना डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, इसके बाद आपको एंड करके जो आपका एज होगा एप्लीकेशन फॉर्म के लास्ट डेट से कैलकुलेट करने के बाद आपको अपना एज इसमें मेंशन करना होगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको दिया गया फादर का नेम आपको देना होगा। इसके बाद यहाँ पे जो आपका लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होगा उसे आप चिपकाएंगे और उसे आपको अटेस्टेड करना होगा, यानी फोटो पे आपको क्रॉस सिग्नेचर कर देना होगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको दिया गया एड्रेस को देने के लिए, जिसमें कि सबसे पहले अपना जो परमानेंट एड्रेस होगा उसे आप लिखेंगे और इसके बाद नीचे आपको दिया गया कोरस्पॉन्डेंस, यानी जो आपका अस्थायी पता होगा उसे आपको यहाँ पे देना होगा, जो कि आपको पिन कोड के साथ अपना एड्रेस इसमें फिलअप कर लेना होगा। इसके बाद नंबर सेवन में यहाँ पे आपको दिया गया है क्वालिफिकेशन का डिटेल यहाँ पे देने के लिए, तो जितना भी आपका क्वालिफिकेशन होगा यहाँ पे अपना क्वालिफिकेशन मेंशन करेंगे और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन का अपना डिटेल इसमें फिलअप करना होगा, जिसमें कि सबसे पहले यहाँ पे आपको दिया गया एग्जाम पास देना होगा, यानी जो भी क्वालिफिकेशन होगा मैट्रिकुलेशन इंटरमीडिएट यहाँ पे आपको देना होगा। इसके बाद जो आपका पासिंग ईयर होगा उसे आप देंगे। इसके बाद आपको डिवीजन देना होगा और इसके बाद जो आपका परसेंटेज होगा उसे आप देंगे और इसके बाद यहाँ पे जो आपका बोर्ड या यूनिवर्सिटी होगा उसका डिटेल यहाँ पे आपको देना होगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया एक्सपीरियंस की जानकारी यहाँ पे देने के लिए अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस होगा तो उसकी जानकारी यहाँ पे आप दे देंगे। इसके बाद नीचे आपको अपना जेंडर देना होगा, मेल या फीमेल। इसके बाद आपको नेशनलिटी इंडियन लिखना होगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया फिजिकल हैंडीकेप के लिए अगर आप फिजिकल हैंडीकेप कैंडिडेट होंगे तो यहाँ पे यस करेंगे और जो आपका फिजिकल हैंडीकेप सर्टिफिकेट होगा उसे आपको अटैच करना होगा। फिजिकल हैंडीकेप कैंडिडेट नहीं होंगे आप नो लिखेंगे। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको दिया गया है कैटेगरी देने के लिए जो आपकी कैटेगरी होगी उसे यहाँ पे आपको देना होगा। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए, यानी यहाँ पे दिया गया अगर आप पहले से कोस्ट गार्ड में सर्विस कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको यस लिखना होगा और जो आपका एनओसी सर्टिफिकेट होगा उसे आपको अटैच करना होगा। अगर आप डिपार्टमेंटल कैंडिडेट नहीं होंगे यानी आप कोस्ट गार्ड में सर्विस नहीं करते होंगे तो यहाँ पे आपको इसमें नो लिखना होगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर देना होगा जो कि आप एक्टिव और वैलिड देंगे और इसके बाद नीचे आपको अपना ईमेल आईडी इसमें देना होगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको दिया गया डिक्लेरेशन, जिसमें कि यहाँ पे आपको प्लेस देना होगा। इसके बाद डेट देना होगा जिस भी डेट में फॉर्म फिलअप करेंगे। यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड का थंब इंप्रेशन लगाना होगा और यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर करना होगा। और ये जो फॉर्म दिया गया केवल यहाँ पे एक पेज में फॉर्म दिया गया है। आपको जानकारी हो गई होगी कैसे यहाँ पे आपको फॉर्म को फिलअप करना होगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा। तो इसमें जो आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना बर्थ सर्टिफिकेट लगाना होगा। अगर आपका बर्थ सर्टिफिकेट बना होगा तो आप लगा सकते हैं, नहीं बना होगा उसके स्थान पे जो आपका टेंथ का सर्टिफिकेट होगा उसे आप अटैच कर देंगे। इसके बाद जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगा, मैट्रिकुलेशन, इंटरमीडिएट, जो भी आप क्वालिफिकेशन दिखाए होंगे एप्लीकेशन फॉर्म में उसका आपको सर्टिफिकेट और मार्कशीट अटैच करना होगा। इसके बाद आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट देना होगा। अगर आप S C, S T, O B C या ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट हैं, जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट होगा उसे आप अटैच करेंगे। इसके बाद आपको एक फ़ोटो आईडी प्रूफ देना होगा, जिसमें कि यहाँ पे आप Aadhaar, PAN card, driving licence, इनमें से कोई एक आपको आईडी प्रूफ देना होगा। आप यहाँ पे आधार लगाएंगे तो आपके लिए यहाँ पे बेटर होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे दो एक्स्ट्रा पासपोर्ट साइज फोटोग्राफी लगाना होगा। जैसा आप एप्लीकेशन फॉर्म पे फोटो चिपकाएं सेम वैसा आपको दो एक्स्ट्रा फोटो यहाँ पे आपको देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देना होगा। अगर आप एक्सपीरियंस दिखाए होंगे एप्लीकेशन फॉर्म में तो अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगाएंगे। अगर आप पीएच कैंडिडेट होंगे यानी आप फिजिकल हैंडीकेप कैंडिडेट होंगे तो जो आपका सर्टिफिकेट होगा उसे आपको यहाँ पे अटैच करना होगा। और जो भी आप डॉक्यूमेंट अटैच करेंगे सभी आपको सेल्फ अटेस्टेड करना होगा, यानी आपको सभी डॉक्यूमेंट पे अपना सिग्नेचर करना होगा। और सेल्फ अटेस्टेड करने के बाद नीचे आपको डेट भी लिखना होगा, क्योंकि यहाँ पे नोटिफिकेशन में बताया गया सेल्फ अटेस्टेड करने के बाद आपको डेट भी मेंशन करना होगा। तो जहाँ पे आप सिग्नेचर करेंगे जस्ट उसके नीचे आपको डेट को भी लिखना होगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे सेंटर का एड्रेस है, इसी एड्रेस पे आपको फॉर्म को फिलअप करके सेंड करना होगा। और जो आपको सेंड करना होगा केवल आप इसमें आर्डर नहीं पोस्ट करेंगे, यानी आपको केवल साधारण पोस्ट करना होगा। इसमें आपको स्पीड पोस्ट या तो आपको रजिस्टर्ड पोस्ट नहीं करना होगा, केवल आप इसमें आर्डर नहीं पोस्ट करेंगे। और इसका जो लास्ट डेट है फॉर्म को फिलअप करने के लिए आप इसमें 18 सितंबर 2023 तक आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर सकते हैं। और ये जो डॉक्यूमेंट लिस्ट का पीडीएफ है आप लोगों को टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के आप डॉक्यूमेंट लिस्ट का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और आसानी से आप चेक कर सकते हैं कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट अटैच करना होगा। और टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जा कर के आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो आपको इनवलप देना होगा, जो कि यहाँ पे आप केवल एक ही इनवलप देंगे, जिसपे के ऊपर आपको लिखना होगा application for the post आप। इसके बाद जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे पोस्ट का नेम देना होगा। इसके बाद आपको कैटेगरी लिखना होगा और जो आपकी कैटेगरी होगी जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, उसे आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। इतना लिखने के बाद इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे टू लिखना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सेंटर का कंप्लीट एड्रेस देना होगा। इसके बाद आप फॉर्म लिखेंगे और इसके बाद आपको अपना एड्रेस इसमें देना होगा। और इसके बाद सभी डॉक्यूमेंट इसके अंदर डालना होगा लिफाफे के अंदर और इसके बाद आपको सेंड करना होगा। इसमें आपको कोई भी एक्स्ट्रा इन्वॉल्व देने के लिए नहीं बोला गया है। अगर आप अपने अनुसार देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, लेकिन नोटिफिकेशन में ऐसा कोई नहीं बताया गया है कि आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा कोई इन्वॉल्व देना होगा। आई होप आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी कैसे यहाँ पे आपको इंडियन COAST GUARD Chennai का ऑफलाइन फॉर्म फिलअप करना होगा। अगर आपका कोई डाउट हो तो आप comment कर सकते हैं, वहाँ पे आपको जानकारी दे दूंगा, या तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से जाकर के आप कंप्लीट जानकारी को चेक कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।